दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूँ Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार विश्लेषण लेके आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे कि भैया जी सीबीआई की छापेमारी चल रही है देशद्रोहियों के ऊपर, एनजीओ को भारत के विरोध में काम करने के लिए कितना भयंकर पैसा मिलता है, चर्चा करेंगे आज। साथ में भैया जी GIFT City में सिंगापुर का कारोबार चल के नहीं आ रहा है, दौड़ के आ रहा है, मजा आ जाएगा आपको इस घटनाक्रम को सुन के। तो भैया जी म्यूचुअल फंड्स जो है कितने हजार करोड़ पर बैठे हुए हैं शेयर मार्केट के लिए, ये बेहद इंटरेस्टिंग है। निफ्टी के चार्ट का एनालिसिस करेंगे भैया जी, इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर इंटरेस्टिंग पैटर्न बन रहा है। साथ में भैया चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर का स्टेटमेंट आया है भारतीय बैंकिंग सिस्टम को लेकर। तो भैया जी ये सब घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा आज के वीडियो में, आनंद के साथ देखिएगा। अब दोस्तों हम तो हमेशा से कहते हैं कि अगर आपको अमीर बनना है तो आप देश बेचिए, देश को गालियां दीजिए, आप फेमस अपने आप हो जाएंगे। और भरोसा नहीं हो हमारी बात पे तो इनका चेहरा देख लो, ये भैया Harsh Mander साहब हैं और ये जो है सोनिया गांधी की जो नेशनल एडवाइजरी काउंसिल थी, जो यूपीए सरकार को संभालती थी, उसके सदस्य थे। भैया जी इनका एनजीओ है, एनजीओ का नाम सुनो, Aman Biradari नाम का जो है एनजीओ है। और करते क्या है, CEA प्रोटेस्ट को फंडिंग देते हैं। मतलब इनके पास लाइसेंस नहीं है लेकिन विदेशों से फंडिंग लेते थे। तो भैया जी अब CBI Inquiry बैठ गई है इनके सर पे, लगाओ चक्कर, दो सवालों का जवाब। लेकिन दोस्तों बड़ी बात यह है कि इन एनजीओ को कितना पैसा मिलता है, जरा आप कल्पना कीजिए कितना अधिकतम पैसा मिला होगा इनको तीन सालों में। अरे भैया जी कल्पना करो तो आप, कितना पैसा मिला होगा बताओ। अरे भैया जान के हैरानी होगी, पचपन हजार करोड़ रुपया मिले हैं इनको पिछले तीन सालों में, वो भी तब जब मोदी ने बहुत से एनजीओ का लाइसेंस कैंसिल कर दिया, तब जो है पचपन हजार करोड़ रुपया इनको मिले हैं विदेशों से। अरे भैया जी इससे ज्यादा मुनाफे का धंधा दुनिया में कोई नहीं है। वो अमृतपाल सिंह है भैया, छह महीने पहले भारत आए वो दुबई से, और आज देखिए पूरे भारत में बच्चा बच्चा उनका नाम जानता है। भैया जी टीवी पे चौबीस घंटे कवरेज चल रही है उनके नाम की। इस पैसा कमाना है देश बेचो, नाम कमाना है देश को बदनाम करो। इसी बीच दोस्तों जरा ध्यान दीजिए, डिफेंस बजट बढ़ना चाहिए, हम सभी की मांग रहती है, और डिफेंस बजट में हमेशा एलोकेशन होता है पैसे का, लेकिन वो पैसा अगर खर्च ना हो तो वो वापस लौट जाता है सरकार के पास, ताकि सरकार उसका मनचाही जगह पे इस्तेमाल कर ले अथवा अगले साल उसको खिसका दे बजट को। तो हर साल ये पैसा लौट जाता है। अब भैया जी डिफेंस के हथियार खरीद रहे हैं तो कई बार होता है डीले, किन्हीं कारणों से भैया जी नहीं खरीद पाए हथियार, तो ये पैसा लौट गया। उसके कारण क्या होता है, जो हमारा डिफेंस मंत्रालय है, जो सुरक्षा बल है, उनको हमेशा सरकार का मुंह देखना पड़ता है, डिफेंस बजट का इंतजार करना पड़ता है, भैया इस साल कितना पैसा आ रहा है। तो मोदी सरकार ने कहा ये सब चीजें हुई खत्म। अब यदि पैसा जो है बचा है, साल में खर्च नहीं हुआ है, तो वो पैसा एक अलग से फंड में चला जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा। तो डिफेंस के लिए जो पैसा एलोकेट हो गया एक बार, वो इस फंड में इकट्ठा होता रहेगा बार बार अनेक बार। तो डिफेंस फोर्सेस को हमेशा पता रहेगा कि भैया हमारे पास इतना पैसा पड़ा हुआ है इस्तेमाल करने के लिए। बार बार उनको ऊंट की तरह मुंह उठा के सरकार का मुंह नहीं देखना। अब उनके पास ये फंड है, इस फंड का इस्तेमाल करके जैसे ही हथियार वो सिलेक्ट कर लेंगे वो खरीद सकते हैं अपनी मन मर्जी के अनुसार। तो इससे हमारी डिफेंस फोर्सेस बन रही हैं ऑटोनोमस, उनके पास बजट की ताकत आ रही है, वो हथियार खरीद पाएंगी, मॉडर्न बन पाएंगी। और देर लगी आने में तुमको, लेकिन शुक्र है फिर भी आए तो बहुत अच्छी बात है। अब दोस्तों जरा कल्पना कीजिए कि हमारे देश के जो कंपनियां हैं वो तमाम शिप्स की इस्तेमाल करती हैं, भैया जी माल को लाना है, ले जाना है, ट्रांसपोर्ट करना है, लेकिन इन शिपों को भैया जी लीज पर लिया जाता है। अब लीज पर लेना है, किराए पर लेना है, तो कहाँ जाओ भैया, सिंगापुर जाओ। मतलब माल हमारा, बेचना खरीदना मंगाना हमें, लेकिन धंधा मिल रहा है सिंगापुर को। क्यों? क्योंकि ये जो लीजिंग का कारोबार है ये अभी तक भारत में नहीं होता था। लेकिन भैया छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे मिलके नई कहानी। ये गाना है नेहरू जी के जमाने का, लेकिन उसको अमल में लेके आ रहे हैं मोदी साहब। देख लीजिए भाई साहब, लीजिंग का जो कारोबार है वो अब गिफ्ट सिटी गुजरात में चालू हो गया है। सिंगापुर की लीजिंग कंपनी गिफ्ट सिटी में ऑफिस खोल ली है। अब हमें भैया सिंगापुर जाने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों जरा गौर फरमाइए, इस प्रकार सिंगापुर का जो धंधा है वो आ गया गिफ्ट सिटी में। अब जरा कल्पना कीजिए, उदाहरण से समझा रहे हैं, उदाहरण है कि भैया जी सिंगापुर का जो बिजनेस है वो भारत आ गया ना अब, तो यही जो सिंगापुर के बिजनेसेस हैं वो क्यों चाहेंगे कि भैया जी दिल्ली में मोदी सरकार रहे। आप देखो ना, थाने बैठे उनका धंधा जा रहा है भारत, तो ये सिंगापुर के जो कंपनियां वो क्या करेंगी, वो भारतीय एनजीओ को पैसा देंगी कि भैया जी जाओ मोदी को अटैक करो, मोदी को हटाओ, क्योंकि अगर मोदी अगर बना रहा भैया जी तो भैया जी ये जो बिजनेस है सिंगापुर का लगातार भारत आता रहेगा, भारत अपने हिस्से की कमाई मांगता रहेगा। और इसी चीज से नफरत है सिंगापुर के बिजनेसेस को, सिंगापुर के धंधे को। तो इसीलिए इन एनजीओ का कारोबार चलता है बहुत मक्खन की तरह। बहाने होंगे ह्यूमन राइट्स के, बहाने होंगे भाई साहब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के, लेकिन असली कारण क्या है, बिजनेस। असली रीजन, असली साजिश जो हो रही है वो धंधे के कारण हो रही है, बिजनेस पर बांधा लग रहा है, इसलिए सबको मोदी साहब भैया फूटी आंख नहीं सुहाते। अब दोस्तों एक जमाना था विदेशों से जो है बड़े बड़े लीडर्स आते थे तो नेहरू जी उनको भैया सपेरा दिखाते थे कि देख लो भारत तो भैया सपेरों का देश है। लेकिन मोदी साहब देख लो जापान के प्रधानमंत्री को सीधी जो है पानी की टिक्की गोलगप्पे खिला दिए। और जापान के प्रधानमंत्री को भी देख लो भैया जी बहुत पसंद आया, वो भी कह रहा है कि एक सूखी लगा दो हमारे लिए भाई साहब। और भैया जी गोलगप्पे खाए हैं। अब स्वभाव है कि इनके लिए तो भैया जी जापानी लोग हैं, इनको तो उतना तीखा पसंद नहीं है, नहीं तो इनकी तो सुबह खराब हो जाएगी। तो भैया जिनको तो नॉर्मल दिया होगा। मुद्दे की बात ये है, सवाल ये है कि भैया जी गोलगप्पे तो पिला दिए, कितना पैसा लिया? तो देख लो मोदी जी ने कितना पैसा लिया, पचहत्तर बिलियन डॉलर लिए हैं भैया जी। एक प्लेट पानी की टिक्की का बिल है ये पचहत्तर बिलियन डॉलर। काहे में खर्च करेगा जापान? इस पचहत्तर बिलियन डॉलर का इस्तेमाल किया जाएगा Indo-Pacific एरिया में विकास के लिए। जिन लोगों को लोन चाहिए, फाइनेंसिंग चाहिए, उनको अब चीन नहीं जाना, जापान ये पैसा देगा। उन्होंने अपना new Indo Pacific plan announce किया है। भारत में बहुत बढ़िया काम हुआ है भाई साहब। जापान जो है हमारा मित्र राष्ट्र है, साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे, दुनिया में जलवा बिखरेगा भाई साहब। इसी बीच भाई साहब अमेरिका में बैंकिंग क्राइसिस चल रहा है। हमारे देश में भैया जी लोग वैसे ही परेशान हो रखे कि हमारे बैंक भी डूब जाएंगे, लेकिन भैया जी चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर ने कहा है कि भैया जी जो सिलिकॉन वैली बैंक डूबा, क्यों डूबा? क्योंकि ये स्टार्टअप पे ही फोकस था, इसकी कंसंट्रेशन रिस्क बहुत ज्यादा थी। इन्होंने सारे अंडे एक ही टोकरी में रख दिए और वही टोकरी हाथ से छूट गई, सारे अंडे टूट गए। भारत के साथ ऐसा नहीं है, हमारे बैंक डाइवर्सिफाइड है और जो हमारे बैंकों में समस्या थी वो हमारे रेगुलेटर आरबीआई ने ऑलरेडी दूर कर दी है। इसलिए हमारा बैंकिंग सिस्टम मजबूत है अमेरिका की तुलना में। भाई साहब ऐसा मत समझो कि अमेरिका में जो है वो हमारे देश में भी हो जाएगा। भारत के प्रति आसान्वित रहिए, ये हम नहीं कह रहे, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कह रहे हैं। और दोस्तों अब जो नया घटनाक्रम आएगा उस पर गौर फरमाइए। हम क्या बोल रहे हैं कि भैया जी हमारी जो अभी लाइव सेशन हुआ था सवाल जवाब का, उसमें लोगों ने हमसे पूछा था कि भैया जी क्या करें अब, तो भैया जी क्या करें, देख लो आप कि म्यूचुअल फंड्स क्या कर रहे हैं और स्वयं वॉरेन Buffett क्या कर रहे हैं। उनके पास भैया कितना पैसा है, 130 बिलियन डॉलर इकट्ठे कर रखे हैं उन्होंने खरीदने के लिए अच्छा माल सस्ते दाम पर। हमारे देश के म्यूचुअल फंड भैया जी 63,000 करोड़ रुपया लिए बैठे हैं। म्यूचुअल फंड्स के पास इतना पैसा है। दूसरा जो एच एन आई इन्वेस्टर्स हैं वो भी जो है अच्छा माल बेच के, जिसमें उनको प्रॉफिट था वो बेच के उन्होंने भी कैश रेज किया हुआ है। ये सब लोग कैश पे बैठे हुए हैं और अखबार में आके क्या बोलते हैं कि बेच दो बेच दो बेच दो बहुत गिरेगा। अरे ये चाह रहे हैं कि जनता बेचे ताकि हम नीचे अच्छा माल सस्ते दाम पे खरीद सके। सबके पास कैश है। तो हमारे जो भी स्टूडेंट्स हैं Atmanirbhar Investor Course के, जो बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी का पालन करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। हमें भी भैया जी, हमने 18,800 पे माल क्यों बेचा था भैया जी, महंगा माल इसलिए बेचा था ताकि नीचे के लेवल पर हम उस कैश को डिप्लॉय कर सकें। तो जो आपकी स्ट्रेटजी है बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन, वही अपना रहे हैं वॉरेन Buffett, वही अपना रहे हैं म्यूचुअल फंड्स, वही अपना रहे हैं एच एन आई इन्वेस्टर। इसलिए आपको डरना घबराना नहीं है। नीचे के लेवल पर आप खरीदो ना खरीदो, हम खरीदे ना खरीदें, ये लोग तो भैया पैसा लिए बैठे हैं, ये तो खरीदेंगे खरीदेंगे और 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 ये बताएंगे नहीं। जब इनकी खरीदारी हो जाएगी फिर ये अखबारों में आके कहेंगे कि आप खरीदो खरीदो खरीदो। जे भैया जी उल्टे चलते हैं, जनता को जी हमेशा बरगलाते हैं। जब ये कहेंगे बेचो बेचो तब ये खरीदने की जुगाड़ में बैठे होंगे, और जब ये कहेंगे खरीदो खरीदो तब ये बेचने की जुगाड़ में बैठे होंगे। ये बड़े फंड्स हैं भैया, म्यूचुअल फंड्स, संभल के रहना है इनसे। और संभलना कैसे है वो हमने आपको इन्वेस्टर कोर्स में पढ़ा दिया है। अब आप देख लीजिए निफ्टी का चार्ट भाई साहब, देख लो भाई साहब, निफ्टी की ये तीन कैंडल भैया, एक हथौड़ा, दूसरा हथौड़ा और तीसरा हथौड़ा, तीन तीन हथौड़े बने हुए हैं भाई साहब, तीन तीन हैमर बने हुए हैं। और तीन तीन हैमर कहाँ बने हैं देखो आप, सपोर्ट पर बने हुए हैं। ये सपोर्ट है भैया सोलह आठ सौ का, वो सपोर्ट आज तक नहीं टूट रहा है। वो सपोर्ट कितना ताकतवर है वो आप यहाँ देख लो कि तीन तीन हथौड़े बन गए। तो यदि ये सोलह आठ सौ मान लो टूट गया तो अगला सपोर्ट कहाँ पे है, पंद्रह दो सौ पे। इसी चार्ट पे निकला है भैया जी। गेंद टप्पा खाइए, देखो पिछली बार जो है गेंद टप्पा खाइए, अब भैया फिर गेंद टप्पा खाने का प्रयास कर रही है। अगर मान लो किसी कारणवश टूट जाता है, कोई बुरी खबर आ गई टूट जाता है, तो पंद्रह दो सौ का सपोर्ट है भैया। यही हम आपसे बोल रहे हैं भैया, पंद्रह दो सौ का सपोर्ट है, ये तब बना था जब दुनिया के ऊपर परमाणु युद्ध का खतरा था, रूस यूक्रेन युद्ध के चरम पर ये लेवल टच किया था हमने, तो वहां भी बहुत मजबूत सपोर्ट है। तो इन दो लेवल के बीच में जहां आपको श्री चार्ट महालक्ष्मी जी संकेत दें, वहां आप कैश को डिप्लॉय कर सकते हैं। कैश हमने यहां बेचा था भैया जी, तो नीचे के यहाँ के लेवल पे हमें उस कैश को डिप्लॉय करना है। नीचे के लेवल पे डरना घबराना नहीं है भैया जी। अच्छा माल सस्ते दाम से, एक नहीं दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच हाथों से बटोरना है। भैया जी हम तो अपना खुद का बता रहे हैं, बिल्कुल बंदूक धरे हैं, भर के बंदूक, पूरी गोलियां भरी हुई हैं, लॉक्ड एंड लोडेड। जैसे ही महालक्ष्मी जी ने संकेत दिया फायर खोल देना है हमें। इसलिए याद कीजिए सम्राट पृथ्वीराज चौहान को, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मच्चू के चौहान, मच्चू के चौहान, मच्चू के चौहान। ध्यान रखिएगा, मच्चू के चौहान। अब दोस्तों आप में से कई लोगों ने फीडबैक दिया था कि हमारे मन में सवाल आते हैं, वो इकोनॉमिक्स से जुड़े हुए हो सकते हैं, ग्लोबल मार्केट से जुड़े हो सकते हैं, शेयर मार्केट से लेकर भी हो सकते हैं जुड़े हुए। तो उन सभी सवालों का व्यक्तिगत आपके जो सवाल हैं उनका जवाब देने के लिए हम ये नया प्रोग्राम लेके आए हैं। रविवार को शाम को आठ बजे हम ये सेशन आयोजित करते हैं। इस सेशन में जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो अपने सवालों का जवाब प्राप्त कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप जो है सेशन में, रविवार को होने वाले सेशन में सवाल पूछ पाएं और हम आपके जवाब दे पाएं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।